हेलो फ्रेंड्स, हमारे special session national international organisation में आज हम बात करेंगे एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की जिसका नाम है बिम्सटेक, यानी Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. हम आपको बताएँगे इसके सदस्य देशों के बारे में, कब हुई स्थापना, क्या था इसका उद्देश्य, साथ ही हम हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे एग्जामिनर आपसे एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है। हम आपको बता दें, हमारे सेशन ITERNATIONAL ORGANISATIONS में हम आपको बता चुके हैं सार्क, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पिचासी ढाका में हुई थी, जिसका सचिवालय नेपाल की राजधानी काठमांडू में और जिसका भारत एक स्थायी सदस्य है। हमने आपको बताया विस्तार से, आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। आज हम बात करेंगे हम बिम्सटेक की। हम आपको बता दें बिम्सटेक यानी इसका पूरा नाम है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. Examiner आपसे पूछ सकता है बिम्सटेक स्टैंड्स फॉर, तो आपका आंसर होगा Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral and Technical and Economic Cooperation. हम आपको बता दें यह एक क्षेत्रीय बहुपक्षीय संगठन है तथा बंगाल की खाड़ी के तटवर्ती और समीपवर्ती क्षेत्रों में स्थित इसके सदस्य देश हैं, जो क्षेत्रीय एकता का प्रतीक है। इसके सात सदस्य देश हैं, जिसमें से पाँच दक्षिण एशिया से हैं, यानी साउथ एशिया से हैं, जिनमें जो देश साउथ एशिया से हैं उनमें बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल और श्रीलंका शामिल है। वहीं दो देश इसके दक्षिण पूर्वी एशिया से हैं, यानी साउथ ईस्ट एशिया से हैं, वो है म्यांमार और थाईलैंड। इस तरह से ये सात सदस्य हैं जिसे जो कि बिम्सटेक के सदस्य देश हैं। बिम्सटेक न सिर्फ दक्षिण और दक्षिण पूर्वी एशिया के बीच संपर्क बनाता है, बल्कि हिमालय तथा बंगाल की खाड़ी की परिस्थिति को भी जोड़ता है। इसका मुख्य उद्देश्य तीव्र आर्थिक विकास हेतु वातावरण तैयार करना है, सामाजिक प्रगति में तेजी लाना है और क्षेत्र में सामान्य हित के मामलों पर सहयोग को बढ़ावा देना है। एग्जामिनर आपसे पूछेगा बिम्सटेक के कितने सदस्य देश हैं, आपका आंसर होगा सात। भारत इसका सदस्य देश है? हाँ, भारत इसका सदस्य देश है। इसके अलावा बात करें इसके गठन की, यह एक उप क्षेत्रीय संगठन वर्ष उन्नीस सौ सतानवे में बैंकॉक घोषणा के माध्यम से अस्तित्व में आया था। एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है बैंकॉक घोषणा से निम्नलिखित में से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी, आपका आंसर होगा बिम्सटेक। प्रारंभ में इसका गठन चार सदस्य राष्ट्रों के साथ किया गया था, जिनका संक्षिप्त नाम था बिम्सटेक, बिस्टेक, जिसमें बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका, थाईलैंड आर्थिक सहयोग। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ सतानवे में म्यांमार को इसमें शामिल होने के बाद इसका नाम बदलकर बिम्सटेक कर दिया गया है, यानी इसको सबसे बाद में इसमें सदस्य जो मिला वो म्यांमार था उन्नीस सौ सतानवे में, और फिर दो हज़ार चार में नेपाल और भूटान इसमें शामिल होने के बाद संगठन का नाम बदलकर Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation कर दिया गया।
बात करें इसके द्वारा महत्वपूर्ण संपर्क परियोजनाएं, कालादान मल्टी मॉडल परियोजना, एशियाई त्रिपक्षीय राजमार्ग परियोजना जिसमें म्यांमार से होकर भारत और थाईलैंड को जोड़ता है, बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल मोटर वाहन समझौता जो यात्री और माल परिवहन का निर्बाध प्रवाह करता है। यह है इसकी परियोजना। हम आपको बता दें, मई 2019 में भारतीय प्रधानमंत्री के दूसरे शपथ ग्रहण समारोह में बिम्सटेक के नेताओं को सम्मानित अतिथियों के रूप में आमंत्रित किया था, न कि सार्क को। इससे पहले जब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इससे पहले वाले कार्यकाल में शपथ ली, तब सार्क देशों को बुलाया था शपथ ग्रहण समारोह पर। हम आपको बता दें, हाल ही में भारत के विदेश मंत्री ने बिम्सटेक की सत्रहवीं मंत्री स्तरीय बैठक में हिस्सा लिया, श्रीलंका की अध्यक्षता में। यह बैठक वर्चुअल माध्यम से आयोजित की गई थी। हमने आपको बताया बिम्सटेक के बारे में, हमने आपको बताया बिम्सटेक के सात सदस्यों का संगठन है। बिम्सटेक की स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में बैंकॉक घोषणा से हुई थी। एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है बिम्सटेक की स्थापना किस घोषणा से हुई थी, आपका आंसर होगा बैंकॉक। Thank you.